विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ने अपना recruitment notification जारी कर दिया है और यहाँ पे बहुत बढ़िया वैकेंसी अवेलेबल है। यहाँ पे Direct Selection होने वाला है, कोई इंटरव्यू नहीं है, कोई एग्जाम नहीं है, Direct Selection थ्रू यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने वाली है। तो क्या है इसकी eligibility criteria, क्या होगा इसका selection process और आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हो, सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, ताकि जो भी एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। आपने लास्ट कुछ वीडियो को बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स दिया, I hope same response आप इस वीडियो को दोगे। तो इस वीडियो के लिए लाइक का टारगेट रखते हैं 100 लाइक्स, तो जल्दी जाके इस वीडियो को लाइक कीजिए और 24 आवर्स में 100 लाइक कंप्लीट कर दीजिए। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताना चाहूँगा। अगर आप GATE 2022 या फिर GATE 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके लिए अनअकैडमी लेके आ रही preparation batches for GATE 2022 और GATE 2023 के लिए। यहाँ पे Mechanical के लिए बैचेस अनाउंस कर दिए हैं और ये जो बैचेस है वो 28 जुलाई से स्टार्ट होने वाले हैं। यहाँ पे एनरोलमेंट करके आप अपना GATE 2022 या फिर GATE 2023 का प्रिपरेशन कर सकते हो। यहाँ पे सिखाने वाले एजुकेटर आप स्क्रीन पे देख सकते हो, इनको 15 साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है। यहाँ पे आपको डाउट सॉल्विंग सेशन भी मिल जाते हैं, जो प्रिपरेशन के दौरान आने वाले डाउट आप वहाँ से क्लियर कर सकते हो। तो इसमें एनरोलमेंट करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। एनरोलमेंट करते समय आपको कोड यूज़ करना है जो कि है KNOWCULATOR, K N O W C L A T R, जिससे आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात है, अनअकैडमी आपके लिए लेके आ रही है अनअकैडमी कॉम्बैक। अगर आप GATE 2022 या फिर GATE 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके लिए India largest weekly competition for GATE होने वाला है। यहाँ पे एग्जाम देके आप 60 मिनट में अपना GATE का प्रिपरेशन असेस कर सकते हो। यहाँ पे आपको चैलेंजिंग और ओरिजिनल GATE क्वेश्चन देखने मिल जाते हैं जो इंडिया के टॉप एजुकेटर्स ने बनाए हुए हैं। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे लाइव रैंकिंग भी प्रोवाइड की जाती है और एग्जाम होने के बाद आपके वीकनेस आइडेंटिफाई करने के लिए डिटेल वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाता है। और ये जो टेस्ट है वो 1 अगस्त को, 8 अगस्त को और 15 अगस्त को होने वाला है सुबह 11 बजे। तो इसमें एनरोलमेंट करके आप बहुत सारे प्राइजेस विन कर सकते हो। ये जो टेस्ट है वो Mechanical, सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और कंप्यूटर आईटी वाले दे सकते हैं। इसमें फ्री में एनरोलमेंट करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। और एनरोलमेंट करते समय आपको कोड यूज़ करना है जो कि है KNOWCULATOR, K N O W C L A T R, जिससे आप ये टेस्ट फ्री में दे सकते हो। अभी बात करते हैं विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ने जो recruitment notification निकाला है उसके बारे में। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है, उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन के बारे में बात कर दी जाए तो यहाँ पे सिलेक्शन ऑफ टेक्नीशियन apprenticeship के लिए वैकेंसी है। यहाँ पे डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए वैकेंसी है। अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे Direct Selection होने वाला है, कोई एग्जाम नहीं है, कोई इंटरव्यू नहीं है, Direct Selection थ्रू यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने वाली है। बहुत अलग अलग जगह पे यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने वाली है, आप यहाँ पे देख सकते हो। केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पौंडीचेरी में रिक्रूटमेंट होने वाली है। अभी बात करते हैं यहाँ पे कौन कौन सी वैकेंसी अवेलेबल है। तो यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए वैकेंसी 8 वैकेंसी अवेलेबल है, केमिकल इंजीनियरिंग के लिए 25 वैकेंसी है, सिविल के लिए 8 वैकेंसी, कंप्यूटर साइंस के लिए 15, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पे 10 वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ पे 40 वैकेंसी है, इंस्ट्रूमेंट के लिए यहाँ पे 6 वैकेंसी है, Mechanical के लिए यहाँ पे 46 वैकेंसी है। ऐसे मिला के टोटल 158 वैकेंसी यहाँ पे अवेलेबल है।
अगर आपने फर्स्ट क्लास किया है इन ब्रांचेस से जैसे automobile, chemical, civil, computer, electronics, electrical, instrumentation या फिर Mechanical, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। आपको मिनिमम 60% मार्क्स होने चाहिए आपके डिप्लोमा में, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ओनली डिप्लोमा स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको स्टाइपेंड भी मिलने वाला है। जो स्टाइपेंड होने वाला है वो 8000 पर मंथ का स्टाइपेंड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और ये जो apprenticeship है वो एक साल के लिए होने वाली है। अगर आपने अक्टूबर 2018 से पहले आपका डिप्लोमा कंप्लीट किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप फाइनल ईयर में हो और आपका रिजल्ट नहीं आया है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। जिनके पास डिप्लोमा का रिजल्ट है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे मैक्सिमम एज लिमिट 30 इयर्स होने वाली है। 30 इयर्स तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बहुत बढ़िया वैकेंसी है और बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपके लिए। यहाँ पे इसरो के अंदर आती है ये कंपनी, तो यहाँ पे आपको बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो अप्लाई करने के लिए बहुत सारी चीज़ें दी गई है, तो इस एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक या फिर इस नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी डायरेक्टली चेक कर सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म 26 जुलाई से शुरू हो चुका है सुबह 10 बजे से, और एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पे 4 अगस्त तक आप अप्लाई कर सकते हो। 4 अगस्त इसका लास्ट डेट है, तो 4 अगस्त तक आप डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में भी चीज़ें दी गई है, तो डेफिनेटली आप इसको चेक कर लीजिए। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं है, कोई इंटरव्यू नहीं है। यहाँ पे सिलेक्शन आपके एग्रीगेट मार्क्स पे होने वाला है, मतलब आपने डिप्लोमा में कितने मार्क्स निकाले हैं उसके बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे कोई एग्जाम या फिर इंटरव्यू नहीं होने वाला है, बेस्ड ऑन आपके मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। तो एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय आपको बहुत अच्छी तरह से भरना है ताकि आपका कोई भी मार्क्स गलत ना हो जाए, और आपको apprenticeship की वेबसाइट पे जाके भी रजिस्टर करना होगा। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। हाउ टू अप्लाई में यहाँ पे सभी चीज़ें दी गई है, आपको यहाँ पे कंडीशंस भी दी गई है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय आपको कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से भरना है वो आपको बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पे जाना है अप्लाई पे। अप्लाई पे जाके आप यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। बहुत सिंपल प्रोसेस है, आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपका ट्रेड कौन सा है या फिर कौन से पोजीशन के लिए या फिर कौन से लोकेशन के लिए आपको जाना है। तो ये जो लोकेशन है यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। सो बहुत बढ़िया वैकेंसी है। अगर एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय या फिर इस रिक्रूटमेंट के बारे में आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूँगा। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।